Hello everyone, competition community के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है और संग्राम सीरीज के अंतिम पड़ाव पे हम लोग आ चुके हैं और इसके अंतर्गत आप लोगों को अभी पेपर फोर के भाग दो यानी कि reasoning की Mains की परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों के उत्तर किस तरीके से लिखनी चाहिए, यानी कि हमारी लेखन शैली क्या होनी चाहिए, इसका एक डिटेल्ड एनालिसिस मैंने आप लोगों के साथ में साझा किया, जहां पर आपने देखा कि किस पर्टिकुलर टॉपिक से कितने कितने मार्क्स के और कितने कितने क्वेश्चन पूछे गए। तो इसी के अंतर्गत इन पूछे गए प्रश्नों को एक हम लोग ब्लूप्रिंट के तौर पर यहाँ पर देखेंगे और जानेंगे कि इसके उत्तर लेखन के लिए क्या एक बेहतर शैली हो सकती है, या अगर हम बात करें किसी भी पर्टिकुलर क्वेश्चन का जो एक मॉडल आंसर है उसके अलावा क्या-क्या दूसरे यहाँ पर आप उत्तर लिख सकते हैं, या किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन के कितने मल्टीपल आंसर्स हो सकते हैं उस मॉडल आंसर के अलावा। और इन सब में आपको विशेष रूप से जो ध्यान देना है वो लेखन शैली पर और शब्दों के चयन पर, यानी कि आपके शब्दों के चयन किस प्रकार से हो और आपकी लेखन शैली क्या हो। लेखन शैली से मेरा तात्पर्य यहाँ पर शब्दों से ना होकर के स्ट्रक्चर पे ज्यादा आपको फोकस करके चलना है जब हम बात करेंगे मैथ्स और reasoning की, यानी कि स्टेप वाइज तरीके से आप क्या करेंगे, चीजों को उल्लेख करेंगे, उसको डिस्क्राइब करेंगे। क्लियर है भाई? सीधे तौर पर हम लोग यहाँ पर शुरुआत करेंगे किसके साथ में, क्वेश्चन के साथ में, जो कि आपके एग्जाम में पूछे गए प्रश्न हैं और उसके संभावित जो उत्तर हो सकते हैं वो किस प्रकार से आपको देखने को मिलेंगे, इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको देखने को मिल रहा है भाई वर्णमाला परीक्षण, अल्फाबेट टेस्ट। तो अल्फाबेट टेस्ट से यहाँ पर आपको जो क्वेश्चन देखने को मिला वो दो नंबर का क्वेश्चन 2013 में। अच्छा, यहाँ पर मैंने 2013 से क्यों रेफरेंस लिया है ये मैंने आप लोगों को पहले ही बताया है, क्योंकि यहाँ पर 18 के बाद से जब आप देखोगे, 18 या उसके बाद से, तो आपको प्रश्न ना के बराबर देखने को मिले हैं, यानी कि प्रश्नों की संख्या बेहद कम रही है। इसलिए टॉपिक्स को रेफरेंस के तौर पर लेने के लिए मैंने यहाँ पर पुराने यानी कि 2013 से लेकर के क्वेश्चंस यहाँ पर रखे हुए हैं, जिसको आप देख पा रहे हैं। जैसे कि आप यहाँ पर एक प्रश्न देख पा रहे हैं, शब्द मैथमेटिक्स के अक्षरों को, थोड़ा सा इसको मैं जूम कर लेता हूं। चलो, अब यहाँ पर प्रश्न आप देख पा रहे हैं, शब्द मैथमेटिक्स के अक्षरों को वर्णानुक्रम में लगाने पर कितने अक्षर उसी क्रम में रहेंगे जिस क्रम में वे शब्द में हैं। तो अब इस क्वेश्चन को तो कोई भी बना लेगा, क्वेश्चन बनाना कोई यहाँ पर बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन यहाँ पर जो इसकी लेखन शैली है, अब दो नंबर का क्वेश्चन है तो कितना ही लिख देंगे भाई, तो समझिए यहाँ पर है मैथमेटिक्स शब्द के अक्षरों को उनके स्थानीय मान या फिर अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लगाने पर। तो यहाँ पर दोनों ही टर्म मैंने यूज किए हुए हैं। एक तो हो गया भाई क्या, स्थानीय मान, जो कि क्या होती है भाई, प्लेस वैल्यू, और दूसरा यहाँ पर आप देख रहे हो या वर्णानुक्रम यानी कि अल्फाबेटिकल ऑर्डर में व्यवस्थित करने पर। आप देख पा रहे हैं सबसे पहले क्या आया भाई, ए आया, फिर उसके बाद दो बार यहाँ पर ए था तो दूसरा भी लेटर क्या होगा, ए होगा। तो पहले आपको लिखना है वर्ड, उसके बाद आपको अरेंज करके दिखाना है। फिर यहाँ पर आप देख रहे हो कि एकमात्र आपका लेटर क्या है, ए है, तो उसको इस तरीके से आप यहाँ पर मार्किंग कर सकते हैं। ये पर्टिकुलर लेटर जो है क्या है, उसी स्थान पर है जिस स्थान पर ये पहले हमको देखने को मिला। तो यहाँ पर फाइनली आप देख पा रहे हो एकमात्र अक्षर ए का स्थान क्या है, अपरिवर्तित है। ठीक है, इसलिए यहाँ पर मैंने पहले से ही आपको आंसर लिख करके स्टेप वाइज सारी चीजें यहाँ पर पहले से रखी हुई हैं ताकि आप यहाँ से सीख सकें, और जहां पर मल्टीपल वेज होंगे किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन के आंसर करने के लिए उसको भी मैं डिस्कस करते हुए चलूंगा। बात करेंगे अगले प्रश्न की, तो अगले प्रश्न में यहाँ पर आप देख पा रहे हैं क्या बोला जा रहा है भाई, शब्द बैडमिंटन के अक्षरों को व्यवस्थित करने पर। अच्छा, यहाँ पर बैडमिंटन तो बनाना है अपने को ना, यहाँ पर एक आपको शब्द दिया गया है जिसके अक्षरों को व्यवस्थित करने पर एक खेल का नाम बनाइए, इस नाम का पहला व अंत के अक्षर भी लिखिए। अब आप देखेंगे कि ये जो प्रश्न है ये भाई 4 नंबर का क्वेश्चन, ठीक है, और पिछला जो प्रश्न था वो कितने नंबर का था, वो 2 अंकों का आपका प्रश्न था। तो आप देख रहे हैं कि पिछले प्रश्न में इसकी तुलना में हमारे पास ज्यादा डेटा था डिस्क्राइब करने के लिए या फिर लिखने के लिए, और यहाँ पर कंपैरेटिवली अगर हम देखें तो हमारे पास डेटा कम है। तो हमको स्टेप वाइज दिखाना नहीं है कि हमको ये नहीं दिखाना है कि हमने पहले अरेंज किया तो ये मीनिंगफुल नहीं बना, फिर हमने अरेंज किया तो ये मीनिंगफुल नहीं बना। ये सारा का सारा जो वर्क है आपके रफ वर्क के अंतर्गत आएगा, ठीक है। मेनली आपको क्या करना है, यहाँ पर आपने जब जो भी रफ वर्क था, जो भी आपने अपने माइंड में किया, अरेंजमेंट किया या जो भी आपने पेपर पर किया, उस रफ वर्क को यहाँ पर दर्शाने की आवश्यकता नहीं है। सिंपली अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं प्रश्न में दिए गए शब्द के अक्षरों को व्यवस्थित करने पर बैडमिंटन शब्द का निर्माण होता है जो कि एक खेल है तथा इस शब्द का पहला अक्षर बी और अंतिम अक्षर एन है। इतना एक्सप्लेनेशन आपके लिए क्या है भाई, सफिशियंट है। अब मन में सवाल ये आता है कि सर 2 नंबर के लिए आपने देखा कि एक्सप्लेनेशन थोड़ा सा ज्यादा था, बट 4 नंबर के लिए यहाँ पर एक्सप्लेनेशन तुलनात्मक रूप से अगर आप देखोगे तो कम है। तो भैया यहाँ पर शब्दों का जो खेल है वो उस पर आप बहुत ज्यादा ध्यान देने की आपको आवश्यकता नहीं है। इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए जो रिक्वायरमेंट है स्ट्रक्चर की, जो आपको लेखन शैली की आवश्यकता है, जितने आपको शब्दों की आवश्यकता है उतने में ही आप आंसर करेंगे, अननेसेसरी बहुत ज्यादा लिखने से बचेंगे। जहां पर भाई हमको एक्सप्लेनेशन करने के लिए, एक्सप्लेन करने के लिए स्ट्रक्चर जरूरी है। अगर मान लो 2 नंबर का क्वेश्चन है और हमको थोड़ा सा स्पेस चाहिए तो शब्दों के बजाय आप क्या करेंगे, शब्दों को कम करके सीधे सीधे आप क्या करेंगे, आपने जो सॉल्व किया है तरीके से स्टेप वाइज उसको आप वहां पर रिप्रेजेंट करने का प्रयास करेंगे। क्लियर है भाई? चलिए। <clears throat> अगला प्रश्न आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर बोला गया है पहले आधे अंग्रेजी वर्णों के क्रम को उल्टा कर दिया जाए और दूसरे आधे वर्णों को अपरिवर्तित रखा जाए तो श्रेणी के सातवें स्थान वाले वर्ण के दाहिनी ओर तीसरा वर्ण क्या होगा? यानी कि श्रेणी के सातवें स्थान वाले वर्ण के दाहिने। अब यहाँ पर एक डेटा जो है वो क्या है भाई, मिसिंग है। जैसे कि मैंने कहा कि किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन के मल्टीपल आंसर भी हो सकते हैं। अब समझिए बोला क्या गया है, तो श्रेणी के सातवें स्थान वाले वर्ण के दाहिनी ओर। अब यहां से अगर आप देखोगे तो आपको मेंशन नहीं किया गया है कि दाएं छोर से लेना है या बाएं छोर से, ठीक है। अब ये प्रश्न जो है वो भाई क्या है, दो ही अंकों का प्रश्न है। अगर आप यहाँ पर चाहो, अगर आप चाहो थोड़ा सा स्मार्ट वर्क आप करना चाहें तो हमको तो बोला नहीं गया ना भाई श्रेणी का जो सातवां अक्षर है वो इधर से सातवां अक्षर लेना है या इधर से सातवां अक्षर लेना है, ये हमको नहीं बोला गया है। इसके दोनों उत्तर जो है यहाँ पर ये सही उत्तर के तौर पर कंसीडर किए जाएंगे। जैसे कि एक दो तीन चार पाँच छः सात, सातवां अक्षर क्या मिल गया भाई आपको, मिल गया टी। तो क्या बोला गया था, सातवें अक्षर के दाहिनी ओर तीसरा वर्ण, तो इसके दाहिनी ओर आओगे तो एक दो तीन, तो इसका एक उत्तर जो है वो बनेगा क्या भाई, डब्लू। और दूसरा उत्तर जो यहाँ से गए आप सातवें अक्षर पे, फिर एक दो तीन इसके दाईं ओर, तो बना क्या भाई, डी। ठीक है। अब यहाँ पर <clears throat> बोला गया है अतः अभीष्ट अक्षर क्या होगा, डी होगा। तो हमने अल्फाबेट्स को लिखा और लिखने के बाद उसमें स्ट्रक्चर के माध्यम से हमने बता दिया। तो इसी पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए आप ये दोनों काम कर सकते थे, यानी कि दोनों तरफ से आप स्ट्रक्चर बना सकते थे, तो आपका आंसर और भी बेहतर होता। और इस बात को भी आप मेंशन कर सकते थे क्योंकि प्रश्न में दिया नहीं गया है दाहिने छोर से सातवां अक्षर या बाएं छोर से सातवां अक्षर, अतः दोनों ओर से सातवें अक्षर के दाईं ओर तीसरा अक्षर क्रमशः डी तथा आपका डब्ल्यू हो जाएगा। क्लियर है भाई? तो ये छोटी छोटी बारीकियां जो हैं वो आपके आंसर को दूसरों से अलग बनाएंगी। चलिए बढ़ते हैं आगे। यहां पर बोला गया है शब्द रीजन के वर्णों को वर्णानुक्रम में व्यवस्थित करने पर या वर्ण क्रम के अनुसार, वर्ण क्रम के आधार पर व्यवस्थित किया जाए तो ऐसे वर्ण का नाम बताइए जिसकी अपरिवर्तित रहेगी। और ऐसा ही एक प्रश्न हम लोगों ने पहले प्रश्न के रूप में देखा। ठीक है भाई। अब यहाँ पर जब आपने रीजन शब्द को अरेंज किया तो क्या है भाई, दिए गए शब्द रीजन के अक्षरों को वर्णानुक्रम में या इनके स्थानीय मान के आधार पर व्यवस्थित करने पर रीजन में आपको एक ही लेटर दिखाई दे रहा है, वो क्या है भाई, ई है, जिसका स्थान क्या रहेगा, अपरिवर्तित रहेगा।
क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। अब आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको एनालॉगी से भी क्वेश्चन देखने को मिले हैं। जैसे पूछा गया है यहाँ पर, पेन का संबंध जिस प्रकार स्याही से है उसी प्रकार पेंसिल का संबंध से है। अब समझिए कि जब आप Mains की बात करते हैं, जब आप मुख्य परीक्षा की बात करते हैं, तो आपके मन में सवाल आता है कि सर यहाँ पर विकल्पों के बारे में तो कोई चर्चा की ही नहीं जाएगी, लेकिन यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि आपको भी देखने को मिल रहे हैं, यानी कि यहाँ पर आपको प्रश्न में विकल्प भी दिखाई दे रहे हैं। तो पहली चीज तो ये अवधारणा अपनी हटा लीजिए मन से कि विकल्प हो ही नहीं सकते जब हम मुख्य परीक्षा की बात करते हैं। हालांकि यहाँ पर अगर हम बात करें विकल्प नहीं दिए जाएंगे तो आप बहुत सारे संभावित उत्तर लिख पाएंगे, कुछ ऐसे आपको टॉपिक्स यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो पेन का संबंध क्या है भाई? स्याही से है, तो पेन में स्याही यूज किया जाता है भाई लिखने के लिए, तो उसी पेंसिल में क्या होती है? पेंसिल में होती है लेड। तो जिस प्रकार पेन में स्याही का उपयोग लिखने के लिए किया जाता है, उसी प्रकार लेड का उपयोग पेंसिल में लिखने के लिए किया जाता है। क्लियर है भाई? चलो आगे देखते हैं। वर्गीकरण से यहाँ पर आपको क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। क्या बोला है? कौन सा शब्द अन्य से संबंधित नहीं है, यानी कि ऑड वन आउट या फिर क्लासिफिकेशन का ये आपका क्वेश्चन है। और यहाँ पर बोला गया है शाखा, पत्ते, जड़ और पानी। अब आप यहाँ पर देखेंगे तो जो शाखा है, जो पत्ते हैं और जो जड़ है वो क्या है भाई? वो वृक्ष के भाग हैं। तो दिए गए शब्दों में पानी शेष शब्दों से भिन्न है। ये लिखने का आपका थोड़ा सा तरीका, जैसे कि मैंने कहा आप शब्दों के चयन पर ध्यान देंगे और थोड़ा सा लेखन शैली पर ध्यान देंगे। तो क्या बोला गया है? दिए गए शब्दों में पानी शेष शब्दों से भिन्न है, जैसा कि शाखा, पत्ते तथा जड़ पौधे या वृक्ष का भाग है और एक समूह बनाते हैं। यानी कि किस तरीके से एक दूसरे के साथ रिलेट कर रहे हैं, इनमें आपस में क्या संबंध है, इस बात को यहाँ पर आप एक्सप्लेन कर पा रहे हैं। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाई दे रहा है आपको, शब्दों के निम्नलिखित जोड़ों में से विषम जोड़ों को प्राप्त करें, ऑड वन आउट। अब यहाँ पर गंगा क्या है भाई? गंगा यमुना ये दोनों क्या है? नदियां हैं। जयपुर चंडीगढ़ दोनों क्या है? शहर है। एवरेस्ट क्या है? पर्वत है। यहाँ पर देखो दोनों नदियों के नाम है, दोनों शहरों के नाम है, दोनों ये बॉडी पार्ट्स के नाम है, बट यहाँ पर एवरेस्ट को बताया जा रहा है, तो ये क्या भाई? एवरेस्ट पर्वत है। तो दिए गए प्रश्न में ए गंगा यमुना क्या है भाई? नदियां हैं। इसके बाद जयपुर और चंडीगढ़ क्या है? शहरों के नाम है। हाथ और सिर क्या है? शरीर के अंग है। एवरेस्ट पर्वत ये भिन्न है, क्योंकि एवरेस्ट क्या है भाई? एवरेस्ट के बारे में बताया गया कि वो पर्वत है। क्लियर?
अगला कोडिंग डिकोडिंग से यहाँ पर प्रश्न देखने को मिला है और इस प्रश्न में थोड़ा सा आपको ध्यान देने की और समझने की आवश्यकता है। यहाँ पर प्रमोशन को किसी सांकेतिक संदेश में क्या लिखते हैं भाई, Q S P eight nine, समझिएगा Q S P eight nine. अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो पी का अगला लेटर क्या है, क्यू है, आर का अगला लेटर क्या है, एस है, और ओ का अगला लेटर क्या है, पी है। इसके बाद आपको मिल रहा है एट नाइन, इसके बाद आपको मिल रहा है एट नाइन। तो यानी कि अगर हम मोशन शब्द के लिए यहाँ पर प्लेस वैल्यू का इसका सम करते हैं बीस, पंद्रह और चौदह, आप देखोगे पंद्रह, पंद्रह, तीस और बीस पचास, पचास के बाद तेरह और चौदह सत्ताईस, पचास के बाद आप देखोगे तेरह और चौदह सत्ताईस और प्लस नौ करोगे तो छत्तीस, यानी कि एट्टी सिक्स। इनकी प्लेस वैल्यू का सम कितना आ रहा है भाई, एट्टी सिक्स, और उसमें हमने ऐड क्या कर दिया, उसमें हमने प्रीवियस तीन लेटर्स की संख्या, यानी कि लेटर्स कितने थे, तीन थे, तो इस संख्या को हमने ऐड कर दिया, तो ये संख्या क्या बन जाएगी भाई, एट्टी नाइन। संख्या क्या बन जाएगी, एट्टी नाइन। अब ध्यान दीजिएगा, फर्स्ट थ्री लेटर्स में हमने क्या किया, प्लस वन किया, रिमेनिंग लेटर्स की हमने प्लेस वैल्यू को ऐड किया, और जो फर्स्ट थ्री लेटर्स की संख्या थी, यानी कि लेटर्स कितने थे पहले तीन, उस संख्या को ऐड किया तो बन गया भाई Q S P eight nine. अब पूछा गया है, ठीक है, डिमोशन के लिए, अब पूछा गया है डिमोशन के लिए, तो ध्यान दो यहाँ पर मल्टीपल तरीके से आप आंसर लिख सकते हैं। पूछा किसके लिए गया है भाई, डिमोशन के लिए, तो यहाँ पर आप मल्टीपल तरीके से आंसर लिख सकते हैं। समझिए कैसे। पहली बात तो अगर हम फर्स्ट थ्री लेटर को यहाँ पर पिक करें और इसके नेक्स्ट लेटर से रिप्लेस करें तो डी का बनेगा भाई यहाँ पर ई का बनेगा एफ और एम का बनेगा एन। उसके बाद अगर हम रिमेनिंग लेटर्स की प्लेस वैल्यू का सम करें तो पंद्रह, पंद्रह, तीस और बीस पचास, पचास और तेईस यहाँ पर हो जाएगा आपका सेवेंटी थ्री, यानी कि ये चौदह और नौ, ठीक है, कितना हो जाएगा सेवेंटी थ्री। तो ई एफ एन के बाद सेवेंटी थ्री प्लस ये नंबर ऑफ लेटर्स कितने थे, ये नंबर ऑफ लेटर्स थे भाई आपके तीन, तो सेवेंटी थ्री प्लस थ्री अगर हम करेंगे तो यहाँ पर उत्तर बन जाएगा कितना, सेवेंटी सिक्स, यानी कि ई एफ एन और सेवेंटी सिक्स एक यहाँ पर संभावित उत्तर इसके लिए है। दूसरे संभावित उत्तर की जब हम बात करेंगे तो हमने लिखा डी ई और यहाँ पर हमने क्या लिया था भाई, मोशन जो लेटर, मोशन शब्द में जो लेटर है उसके प्लेस वैल्यू का सम, मोशन शब्द में जो आपको लेटर्स देखने को मिल रहे हैं हमने लिया था उसकी प्लेस वैल्यू का सम। तो यहाँ पर भी मोशन लेटर के जब हम प्लेस वैल्यू का सम करेंगे तो सम हमको मिलेगा 86, और 86 में अगर हम तीन एक पर्टिकुलर नंबर कंसीडर कर लें कि तीन ही जोड़ना है तो यहाँ पर बनेगा 89। और अगर 86 सम करने के बाद समझिएगा, अगर हम यहाँ पर ई एफ, यहाँ पर क्या आ जाएगा ई एफ।
और हम सम करने के बाद अगर क्या करते हैं, जितने नंबर ऑफ लेटर्स को हमने हटाया था, कितने को हटाया था भाई, दो को हटाया था, अगर इस संख्या को जोड़ेंगे तो एक संभावित उत्तर बनेगा ई एफ एट्टी एट। ठीक है, तो आपने देखा कि एक पर्टिकुलर क्वेश्चन के आंसर को हम कितने तरीके से लिख पा रहे हैं, हम यहाँ पर तीन तरीके से लिख पा रहे हैं और तीनों ही तरीके क्या हैं, बिल्कुल वैलिड हैं, लॉजिकली सही है। बस आपको ये बात स्टेप वाइज क्या करनी होगी, मेंशन करनी होगी कि आपने जब यहाँ पर कोड क्या किया, आइडेंटिफाई किया, तो उसके लिए लॉजिक क्या था और सिमिलर लॉजिक को कैसे आपने यहाँ पर लगाया। हालांकि यहाँ पर प्रश्न में मैंने आपको तीनों तरीके नहीं बताए हैं, लेकिन एक्सप्लेनेशन में मैंने आपको बता दिया कि आप तीन तरीके से कैसे इसको लिख सकते थे। तो यहाँ पर देखिए डिमोशन को कैसे लिखा जाए, तो दिए गए प्रश्न में प्रमोशन के लिए कूट क्या है, ये है। तर्क क्या लगाया हमने भाई, यहाँ पर इन तीनों में प्लस वन किया है तो नेक्स्ट लेटर हमको मिल गए हैं, और यहाँ पर इनकी प्लेस वैल्यू का सम करके प्लस हमने क्या कर दिया, थ्री कर दिया। इसी प्रकार जब आप आगे गए, इसी प्रकार जब आप आगे गए यानी कि डिमोशन के लिए, तो आपने क्या कर दिया भाई, आपने फर्स्ट थ्री लेटर्स को ले लिया और उसके बाद इनका आपने सम कर दिया, तो इनका सम आपको कितना मिला, 73, और प्लस उसमें तीन कर दिया तो क्या मिल गया आपको, 76। ठीक है, तो आपको क्या मिल गया, 76। तो ये मल्टीपल तरीके थे जिसके तहत आप अपने आंसर को लिख सकते थे। ठीक है भाई, बढ़ते हैं आगे। अब ये आपका सब्स्टिट्यूशनल कोडिंग पर आधारित एक प्रश्न है। यहाँ पर बोला जा रहा है भाई, यदि बादल को बरसात कहते हैं, बरसात को सफेद कहते हैं, सफेद को समुद्र कहते हैं और समुद्र को बर्फ कहते हैं, तो जहाज कहाँ चलता है? तो यहाँ पर भाई दिए गए प्रश्नानुसार जहाज समुद्र में चलता है, जबकि समुद्र को क्या कहा जा रहा है, बर्फ कहा जा रहा है, अतः जहाज कहाँ चलेगा, बर्फ में चलेगा। ठीक है, अब ये प्रश्न अगर आप देखेंगे तो ये प्रश्न कितने नंबर का है भाई, ये चार अंकों का प्रश्न है। ये चार अंकों का प्रश्न है। तो इसमें एक तरीका और एक्सप्लेनेशन का आपका क्या हो सकता था, इसके बारे में यहाँ पर हम लोग चर्चा कर लेते हैं। एक तरीका ये हो सकता था कि आपको लिखना था भाई प्रश्नानुसार, आप लिखते प्रश्नानुसार, फिर यहाँ पर आपको लिख, लिखना था भाई बरसात, और बरसात को क्या कहा जा रहा है, सफेद। ठीक है, फिर इसी तरीके से सफेद को क्या कहा जा रहा है, सफेद को कहा जा रहा है समुद्र। इसी प्रकार से आप देखेंगे समुद्र को क्या कहा जा रहा है, समुद्र को कहा जा रहा है बर्फ। ठीक है, और बस तीन ही आपको यहाँ पर दिया। फिर इस तरीके से आप स्टेप वाइज क्या करिए, मेंशन कर दीजिए और उसके बाद यही वाली लाइन आप ऐड कर दीजिए। दिए गए प्रश्नानुसार जहाज समुद्र में चलता है जबकि समुद्र को बर्फ कहा जा रहा है, अतः जहाज कहाँ चलेगा, बर्फ में चलेगा। क्लियर है भाई? तो इस तरीके से आप अपने आंसर को लिख सकते हैं। आते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर मल्टीपल लॉजिक के तहत आप उत्तर लिख सकते थे। और अगला प्रश्न यहां पर आपको अगेन कोडिंग डिकोडिंग से देखने को मिल रहा है, जहां पर अगर मैं बात करूं तो क्या बोला गया है, यदि गॉड को सांकेतिक रूप में क्या लिखते हैं, 26 लिखा जाता है, तो डेविल को नंबर के क्वेश्चन लिखा जाएगा। और ये चार नंबर का क्वेश्चन, ठीक है, समझिएगा। सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं यहाँ पर प्लेस वैल्यू की। तो आप देख रहे हो पंद्रह सात बाईस और चार छब्बीस, तो सीधे सीधे क्या हो जा रहा है छब्बीस। लेकिन ये ट्वेंटी सिक्स हम और कैसे कैसे यहाँ पर बना सकते थे इसके बारे में हम लोग जानेंगे। समझिए, अगर मैंने कहा नंबर ऑफ लेटर्स कितने हैं भाई तीन, नंबर ऑफ लेटर्स कितने हैं तीन, हमने तीन का कर दिया क्यूब, तीन का क्यूब कितना होता है सत्ताईस होता है, तीन का क्यूब कितना होता है सत्ताईस होता है, और उसमें से माइनस कर दिए नंबर ऑफ वॉवेल्स, जो कि इस वर्ड में कितने आए थे नंबर ऑफ वॉवेल्स एक, तो भी बताओ ये छब्बीस बनेगा कि नहीं बनेगा। हमने क्या किया, नंबर ऑफ लेटर्स कितने हैं तीन, उस संख्या का हमने कर दिया क्यूब, संख्या क्या बन गई भाई सत्ताईस, और सत्ताईस में से नंबर ऑफ वॉवेल को हमने माइनस कर दिया तो भी बन गया छब्बीस। बोलो इस तरीके से भी लिखा जा सकता था, ठीक है। अगर इस तरीके से यहाँ पर आप कोड बनाओगे तो नंबर ऑफ लेटर्स हैं पांच, पांच का क्यूब करोगे एक सौ पच्चीस माइनस इसमें दो वॉवेल हैं तो कितना आ जाएगा भाई एक सौ तेईस। इंपॉर्टेंट ये नहीं कि आप आंसर क्या निकाल के ला रहे हो, इंपॉर्टेंट ये है कि आपने उसको किस तरीके से मेंशन किया हुआ है, स्टेप वाइज आपने कैसे दिखाया है और लॉजिकली आपने जो आंसर निकाला है वो क्या होना चाहिए, करेक्ट होना चाहिए। जो लॉजिक यहाँ पर लग रहा है वही लॉजिक आप यहाँ पर भी लगा करके क्या करेंगे, आंसर निकाल पाएंगे। और कारण यही है कि reasoning में देखो किसी एक पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए मल्टीपल लॉजिक्स हो जाते हैं, ठीक है। ऐसे बहुत सारे आपको टॉपिक्स देखने को मिलेंगे जहां पर किसी एक प्रश्न के लिए मल्टीपल आपके लॉजिक्स देखने को मिलते हैं, और शायद इसीलिए reasoning के जो प्रश्न है वहां पर विकल्पों के साथ उसको उत्तर दे पाना ज्यादा बेहतर होता है ऐसे टॉपिक्स में। अगर हमारे पास विकल्प होता तो ऑब्वियस सी बात है कि दूसरे लॉजिक के तहत फिर हम, हमें वो विकल्प देखने को नहीं मिलता, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर आप एक्सप्लेनेशन जो इसका देख पा रहे हैं, तो हमने क्या किया, सम ऑफ प्लेस वैल्यू किया और डेविल के लेटर्स के भी हमने प्लेस वैल्यू का सम कर दिया तो कितना बन गया भाई 52, ठीक है। अगले प्रश्न की जब मैं बात करूंगा तो बोला क्या जा रहा है, यदि बॉय को लिखा जाता है सी पी जेड के रूप में, ठीक है, तो इसी आधार पर गर्ल को किस संकेत में कैसे लिखेंगे, ठीक है। बोला क्या जा रहा है, जिस प्रकार बॉय, अब समझो यहाँ पर हमने क्या किया, इसको मेंशन कर दिया इस तरीके से, तो एग्जाम में भी आप ये बिल्कुल कर सकते हैं भाई, एग्जाम में आप ये काम बिल्कुल कर सकते हैं। यहाँ पर लॉजिक आपने मेंशन कर दिया कि बी को हमने लिखा सी, ओ को लिखा पी और वाई को लिखा जेड, यानी सब में क्या किया प्लस वन किया। तो उसी प्रकार गर्ल में भी आप क्या करोगे, सारे लेटर्स के नेक्स्ट लेटर से आप रिप्लेस करोगे तो वही क्या हो जाएगा भाई, कोड हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर है? तो इसी तरीके से आते हैं यहाँ पर अगले प्रश्न में। अब यहाँ पर बोला है यदि T F O E G W का code S G N F F X है, ठीक है, तो किस कोड, तो किसका कोड, ठीक है, यहाँ पर क्या पूछा, तो किसका कोड O F N K B Z होगा। और ये दो नंबर का क्वेश्चन है, पूछा गया है लेटेस्ट एग्जाम 2022, लेटेस्ट एग्जाम में पूछा गया ये प्रश्न है, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं हमने सारे के सारे लेटर्स के प्लेस वैल्यू, यहाँ पर ये है भाई लेटर आपका एस, ये है लेटर आपका जी, ये है लेटर आपका एन, ये लेटर आपका एफ है, ये लेटर आपका एफ है और ये है एक्स। अब समझिए 20 से हो गया 19, फिर 6 से हो गया 7, यानी कि हमने क्या किया पहले माइनस वन किया, फिर हमने क्या किया प्लस वन किया, माइनस वन प्लस वन, फिर ठीक है। तो कोडिंग डिकोडिंग जो है वो आपका एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे वो प्रीलिम्स हो चाहे वो Mains हो, आप देख पा रहे हैं कि एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। अब यहाँ पर क्या किया गया है नेक्स्ट देखो भाई, पूछा क्या है तो किसका कोड, किसका कोड ये है, तो आपको उल्टा करना पड़ेगा, यानी कि ये क्या दिया गया है, ये कोड दिया गया है और आपको क्या बताना है, वर्ड बताना है। आपको क्या बताना है, वर्ड बताना है। तो देखो इसको कैसे यहाँ पर मेंशन किया गया है, O F N K B Z जो है ये क्या है भाई, ये कोड है। ये क्या है, ये कोड है, समझिएगा। अब अगर किसी बच्चे ने क्या किया, यहां से minus one plus one alternate कर दिया, तो भाई उसका आंसर क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। उसका आंसर क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, उल्टा, यानी कि ये किससे माइनस एक होकर के आया जानने के लिए इसमें प्लस वन करना पड़ेगा, तो आपको मिल जाएगा इसके गिवन वर्ड का पहला लेटर। यहाँ पर प्लस वन करने से ये आया तो इसमें एक घटाने पर आ जाएगा इसके गिवन वर्ड का दूसरा लेटर। और इसी प्रकार आगे भी आप देख पा रहे हैं, तो ऊपर आपने क्या निकाला, यहाँ पर वर्ड निकाला जिसके लिए ये कोड आपको दिया गया था, जिसका ये कोड यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। क्लियर है भाई? तो इसलिए जब प्रश्न आपसे पूछा जाएगा तो थोड़ा सा वहां पर आपको ध्यान देने की आवश्यकता होगी। और इसी प्रकार अभी इसके जो रिमेनिंग टॉपिक्स हैं उसके भी एक्सप्लेनेशन हम लोग यहाँ पर देखेंगे आने वाले सेशन में, तो बने रहे Competition Community के साथ। इसी तरीके के और भी जो यहाँ पर प्रश्न पूछे गए हैं या जो संभावित प्रश्न हो सकते हैं उसके लिए भी यहाँ पर मैं आपको एक आंसर राइटिंग के लिए ब्लूप्रिंट प्रोवाइड कराऊंगा। ठीक है भाई, अगले वीडियो में। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। बने रहें, देखते रहें और in case of any doubt आप मेरे साथ में जुड़ सकते हैं reasoning by Dheeraj sir Telegram channel पर, जहां पर reasoning से संबंधित जो भी आपके क्वेरीज हैं उसको आप लोग डिस्कस कर सकते हैं। क्लियर? चलिए, थैंक यू.